मद्धिपर्देश के धार जीले में कोरोना का संकट इन दिनों गहराता जा रहा है कोरोना के फैलाओ को देखते हुए धार जीले में प्रशासन द्वारा सक्ती बरती जा रही है महीं प्रशासन द्वारा अन्य पुक्ता इंतिजाम भी किये जा रहे हैं इसी को दिहान में रखते हुए जीला प्रशासन ने धार जीले के लिए दो लाइफ सपोर्ट एम्बूलेंस की वेवस्ता की है जो जल्द ही सेवाएं देगी इस संबन में कलेक्टर आलोक कुमार सीह ने बताया कि जीले में कोरोना की वर्तमान स्थीति को देखते हुए एम्बूलेंस की सकता आउशकता है जिसके लिए प्रशासन ने ब्रिश्टोन और आयशर कमपनी से बाद भी की है इसके अलावा अन्य उद्दोग पतियों से भी च तो दूसरी एम्बूलेंस मोहन खेडा में बने कोविट केर सेंटर में रखी जाएगी कलेक्टर आलोक कुमार सीह ने बताया कि मुझे उम्मीद है कि आंगले तीन दिन में दोनों एम्बूलेंस हमारे पास आ जाएगी और हम लोगों की मदद कर पाएंगे जिले में करोना की वर्दमान इस्तिति को देखते हुए हमें एम्बूलेंसेज किया उसकता है इसके लिए हमने ब्रिजी स्टोन और आईसर कंपनी से भी बात किया है इसके लावा इंडिस्टिलिस्ट लोगों से भी अन्रोथ किया है और कुछ हमारे पास जो फंड सीम डिल खेड़ा में जो हमारा बड़ा सिंटर बनाए कोवीड सिंटर हम वहाँ पर उपलब्द कराएंगे तो मुझे उम्मीद है कि अगले तीन दिन में यह दोनों एम्बूलेंसेज हमारे पास आ जाएंगी और हम लोगों को मदद दे पाएंगे आपको बता दे कि एडवांस लाइफ सपोर्ड एम्बूलेंस अत्याधूनिक एम्बूलेंस है और एक चलते फिरते छोटे आईसू की तरह काम करती है एम्बूलेंस के अंदर ही मरीज की जिन्दगी को बचाने के सारे आधूनिक उपकरन होते है यदि सब कुछ ठीक रहा तो जल्द ही धार में लाइफ सपोर्ड एम्बूलेंस की सुविधा आम लोगों के लिए मुहया कराई जाएगी समाचार एक्सपोस के लिए धार से डॉक्टर अशोक शास्त्री की रिपोर्ट